Hello friends, स्वागत करता हूं फ्रेंड्स आपका Ashish Tech Guruji YouTube channel में। फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं इस क्लॉक को हैक करूंगा
चल झूठा।
फ्रेंड्स और इसमें फ्रेंड्स मॉडिफिकेशन करेंगे फ्रेंड्स हम, तो बने रहें इस वीडियो में। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। साथ ही चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरा चैनल और बेल के आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो एक छोटे से इंट्रो के बाद। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरे पास एक ये क्लॉक है फ्रेंड्स। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर बैटरी लगती है फ्रेंड्स इस टाइप की, आपको पता ही फ्रेंड्स। लेकिन फ्रेंड्स ये बैटरी का बैकअप बहुत ही कम होता है फ्रेंड्स, ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती है फ्रेंड्स। तो आज हम इसमें ही हैक करेंगे फ्रेंड्स और इसमें हम डालेंगे तो फ्रेंड्स इसमें हम लगाएंगे फ्रेंड्स एक लिथियम आयन की बैटरी। तो फ्रेंड्स इसे लगाने के लिए फ्रेंड्स हमें एक सर्किट बनाना पड़ेगा फ्रेंड्स, जिससे हम 3.7 वोल्ट को 1.5 वोल्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स। जैसे कि आपको पता ही होगा फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ ये बैटरी फ्रेंड्स 1.5 वोल्ट की होती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स 1.5 वोल्ट लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स ये क्लॉक फ्रेंड्स 1.5 वोल्ट पर चलती है फ्रेंड्स, लेकिन जो हमारी ये लिथियम आयन की बैटरी होती है फ्रेंड्स ये 3.7 वोल्ट की होती है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स इस बैटरी का बैकअप बहुत ही ख़राब होता है फ्रेंड्स, तो इसे हम आज यूज़ नहीं करेंगे फ्रेंड्स। आज हम इस बैटरी का यूज़ करके ही इसे चलाएंगे फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स आपको मैं बता देता हूँ ये हमारी छब्बीस सौ एम एच की बैटरी है फ्रेंड्स, यानी कि अगर हम इस बैटरी को एक बार चार्ज करके इसमें लगा देते हैं फ्रेंड्स तो लगभग ये छः महीने से सात महीने तक आराम से चलेगी फ्रेंड्स एक बार चार्ज करने पर। तो चलिए फ्रेंड्स पहले हम इसका सर्किट बनाना सीख लेते हैं फ्रेंड्स। तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स हमें क्या क्या लगेगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम लेंगे एक एन पी एन ट्रांजिस्टर। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे लिया है BC548, आप यहाँ पे 547 भी ले सकते हैं फ्रेंड्स। साथ ही फ्रेंड्स हम लेंगे यहाँ पे दो टेन के की रेजिस्टेंस। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसका कलर कोड भी आप देख सकते हैं friends, brown black orange gold है फ्रेंड्स। तो आपको ऐसी दो टेन के की रेजिस्टेंस ले लेनी है फ्रेंड्स। तो बस इसका ही इस्तेमाल करके फ्रेंड्स हम बनाएंगे एक सर्किट जिससे हम 3.7 वोल्ट को 1.5 वोल्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मैं अपना हेल्पिंग हैंड ले लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये मेरा एक हेल्पिंग हैंड है फ्रेंड्स, मैंने इसे घर पर ही बनाया है फ्रेंड्स। तो आपको ये कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इसे सेट कर लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इस ट्रांजिस्टर की पिन आउट मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स। ये है हमारी कलेक्टर पिन, ये है बेस और ये है एमीटर। फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे शो भी करा दूंगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अब हम इसे लगा लेते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स हमें ले लेनी है अपनी दोनों रेजिस्टेंस फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स पहले मैं इसकी वायर्स को थोड़ी सी कट कर देता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मैंने इसकी वायर्स कट कर ली हैं फ्रेंड्स। तो अब हम यहाँ पे सोल्डरिंग करेंगे फ्रेंड्स। उसके पहले फ्रेंड्स मैं यहाँ पे पेस्ट लगा लेता हूँ फ्रेंड्स।
अब हम फ्रेंड्स इसके ऊपर सोल्डिंग कर देंगे फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अब हम अपनी ये रेजिस्टेंस को यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे फ्रेंड्स। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे रेजिस्टेंस को कनेक्ट कर दिया फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अब हम अपनी दूसरी रेजिस्टेंस ले लेंगे फ्रेंड्स और फ्रेंड्स इसे हम कनेक्ट कर देंगे इसकी बेस पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमने अपने कनेक्शंस कर लिए हैं फ्रेंड्स। मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको दिख रहा होगा फ्रेंड्स मैंने इसे कहाँ पर कैसे कनेक्ट करा है। फ्रेंड्स अब हम इसमें इनपुट और आउटपुट की वायर्स कनेक्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने एक पॉजिटिव वायर के लिए फ्रेंड्स रेड वायर लिया है फ्रेंड्स, इसे हम यहाँ पे कलेक्टर पे सोल्ड कर देंगे फ्रेंड्स। तो जैसे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये है हमारी पॉजिटिव 3.7 वोल्ट इनपुट। फ्रेंड्स अब हम इसमें एक ग्राउंड का वायर कनेक्ट कर देंगे फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये है हमारी बैटरी की माइनस इनपुट। फ्रेंड्स अब हमें कनेक्ट करना है फ्रेंड्स आउटपुट की वायर। तो फ्रेंड्स मैंने फ्रेंड्स ये ऑरेंज कलर की वायर है। तो फ्रेंड्स ये हमारी आउटपुट 1.5 वोल्ट की वायर है। तो फ्रेंड्स अब हम माइनस आउटपुट भी कनेक्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स, ये दोनों एक ही जगह से होंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमने यहाँ पे वायर्स कनेक्ट कर लिए हैं फ्रेंड्स। अब मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये दो वायर हमारे बैटरी में जाएंगे फ्रेंड्स और ये दो वायर्स फ्रेंड्स हमारे क्लॉक में जाएंगे फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसमें बैटरी कनेक्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स और मैं आपको इसकी आउटपुट की वोल्टेज भी चेक करा देता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स हमने बैटरी कनेक्शन कर लिए हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने इसमें बैटरी कनेक्ट कर ली है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको इसे टेस्ट करके दिखा देता हूँ फ्रेंड्स कि इसमें कितने वोल्टेज आउट हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये रहा मेरा मल्टीमीटर। फ्रेंड्स इसे हम 20 वोल्ट डीसी पे सेलेक्ट कर लेंगे फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। और अब मैं आपको इसमें वोल्टेज टेस्ट करके दिखाऊंगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको बैटरी के वोल्टेज टेस्ट करा देता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फ्रेंड्स बैटरी में अभी 3.9 वोल्ट अप्रॉक्स 4 वोल्ट के समथिंग वोल्टेज आ रहे हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम टेस्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स हमारे सर्किट में आउटपुट में कितने वोल्टेज दे रहा है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये हमारा नेगेटिव है और फ्रेंड्स ये हमारा पॉजिटिव है। तो फ्रेंड्स आप मीटर पे फोकस करिएगा।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा सर्किट सक्सेसफुली वर्क कर रहा है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं यहाँ पे 1.5 वोल्ट हमें मिल रहे हैं फ्रेंड्स। तो हमारे क्लॉक को चलाने के लिए फ्रेंड्स हमें 1.5 वोल्ट की ज़रूरत है फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम इससे क्लॉक को चला के टेस्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो जैसे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने क्लॉक में दो वायर कनेक्ट कर लिए हैं फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स आपको मैं दिखा देता हूँ फ्रेंड्स, मैंने इसमें वायर्स पहले से ही कनेक्ट कर लिए हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स अब मैं इसे यहाँ पर रख देता हूँ फ्रेंड्स और आपको मैं अब टेस्ट करा के दिखा दूँगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये कोई फेक वीडियो नहीं है, आपके सामने फ्रेंड्स मैं इसे टेस्ट कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स ये हमारा नेगेटिव है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे माइनस का वोल्ट कनेक्ट कर रहा हूँ वायर, और फ्रेंड्स ये रहा हमारा पॉजिटिव वायर। तो फ्रेंड्स आप देखिएगा फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारी क्लॉक सक्सेसफुली वर्क कर रही है फ्रेंड्स। आप फ्रेंड्स देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसके पीछे कुछ भी नहीं लगा हुआ है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये एकदम रियल वीडियो है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं फ्रेंड्स। ये हमारा सर्किट है फ्रेंड्स जिससे हमारी ये क्लॉक चल रही है फ्रेंड्स। तो हमने इसे सक्सेसफुली हैक कर लिया है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इस बैटरी से हम इसे लगभग छः महीने से भी ज़्यादा का टाइम चला सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि फ्रेंड्स इस बैटरी के जो एम्पियर होते हैं फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा होते हैं। आप जैसे फ्रेंड्स इस पर देख सकते हैं फ्रेंड्स इसकी रेटिंग में फ्रेंड्स ये छब्बीस सौ एम एच की बैटरी है फ्रेंड्स, जबकि फ्रेंड्स ये जो हमारे लोकल सेल होते हैं फ्रेंड्स जो कि हम इसमें घड़ी में यूज़ करते हैं फ्रेंड्स, ये 1.5 वोल्ट वाले सेल होते हैं फ्रेंड्स डबल ए। फ्रेंड्स ये बहुत ही कम पावर के होते हैं फ्रेंड्स, इसकी एम्पियर रेटिंग बहुत कम होती है फ्रेंड्स, तो इसीलिए ये ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने चल जाते हैं फ्रेंड्स, उसके बाद ख़राब हो जाते हैं। तो जैसा फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा प्रोजेक्ट बहुत ही अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स, और हमारे चैनल पर अगर नए हैं फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं फ्रेंड्स आपके साथ एक नई वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए friends bye bye, thank you for watching my video.